Hello friends, this is Bhavna here, welcome to Let's Crack. तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, तैयारी भी अच्छे से कर रहे होंगे। एग्ज़ाम का टाइम धीरे धीरे नज़दीक आ रहा है। देखो डेट तो अभी आएगी नहीं, डेट तो तभी के तभी देते हैं ये, और आपका जो सेंटर है वो तो आपको एक या दो ही दिन पहले पता चलेगा, ठीक है। कभी आप चीटिंग कर लें, है ना, तो ये भी तो डर रहता है गवर्नमेंट को। तो आज हम करने वाले हैं हिंदी पेडागोजी की सेकंड क्लास। एक क्लास हम कर चुके हैं, अब डेली आपको ऐसे ही सेशन मिलेंगे। मैं बिल्कुल सीरियल वाइज चल रही हूँ, जो कि उसमें सिलेबस में दिए गए हैं टॉपिक, सारे टॉपिक हम करेंगे, एक भी टॉपिक नहीं छोड़ेंगे। और लास्ट में कुछ क्वेश्चंस रखे हुए हैं प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं टॉपिक को। आज हम पढ़ेंगे शिक्षण, शिक्षण के सूत्र पढ़ेंगे और सिद्धांत पढ़ेंगे भाषा के, ठीक है। और शिक्षक का क्या कर्तव्य होना चाहिए ये पढ़ेंगे, और बाकी क्वेश्चंस मैंने रखे हुए हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं सेशन को। अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है, और शेयर भी कर दिया करें भाई। चलो तो स्टार्ट करते हैं। शिक्षण क्या है? शिक्षण क्या है? एक त्रिआयामी प्रक्रिया है जो कि जॉन डुई ने दी है। किसने दी है? जॉन डुई ने, जो कि फाउंडर है प्रोग्रेसिव एजुकेशन के भी। प्रोग्रेसिव एजुकेशन का भी कंसेप्ट जॉन डुई ने दिया है, यानी प्रगतिशील शिक्षा का, ठीक है। लिख देती हूं मैं, प्रोग्रेसिव एजुकेशन के फाउंडर हैं ये, यानी प्रगतिशील शिक्षा का भी कंसेप्ट जॉन डुई ने दिया है। इन्होंने शिक्षण को त्रिआयामी बताया, यानी इसके तीन आयाम बताए हैं। तीन आयाम में एक अध्यापक, ठीक है, यानी एक शिक्षक, एक छात्र और विषय वस्तु, ठीक है। पहले क्या थी शिक्षण? पहले क्या था? बहुआयामी था। बहुआयामी जो था वो एडम्स ने दिया था, ठीक है। एडम्स ने उसमें रखा था अध्यापक और छात्र को, लेकिन इन्होंने बताया शिक्षण को त्रिआयामी, यानी इसके तीन आयाम है, अध्यापक, छात्र और विषय वस्तु, ठीक है। तो याद रखेंगे ना, पूछ लेता है कि त्रिआयामी या ट्राइपोलर किसने दिया है, तो जॉन डुई ने दिया है, ठीक है। आगे चलते हैं, भाषा शिक्षण के सिद्धांत। भाषा शिक्षण के सिद्धांत यानी कुछ प्रिंसिपल्स एंड लैंग्वेज के। हिंदी पेडागोजी और इंग्लिश पेडागोजी लगभग सेम ही है, बस कन्वर्ट का फर्क है कि ये हिंदी लैंग्वेज है, वो इंग्लिश लैंग्वेज है, इसके वर्ड समझ नहीं आते हैं, है ना। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है क्रियाशीलता का सिद्धांत। इस सिद्धांत का क्या मुख्य उद्देश्य है? करके सीखना। क्या उद्देश्य है? करके सीखना। नाम से ही पता चल रहा है, क्रिया यानी एक्टिविटी करना, learning by doing, learning by doing, यानी बच्चे को क्या है, ज्यादा से ज्यादा एक्टिविटीज कराएं, और एक्टिविटीज बच्चा खुद से करके देखे। जब अपने हाथों से करेगा तब अच्छे से सीखेगा, उसे रियल लाइफ इंटरेक्शन मिले, ठीक है, हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस मिले, यानी हाथों से करके सीखे वो, हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस मिले।
ठीक है, करके सीखना यानी लर्निंग बाय डूइंग। बच्चा क्या है, खुद से करके सीखे, कुछ भी काम कर रहा है तो खुद से करे, पढ़ाई कर रहा है तो उसे बाहर के जीवन से रिलेट करें, ठीक है। तो ये क्या है, क्रियाशीलता का सिद्धांत, ठीक है। इसमें किस पे फोकस किया गया है, बच्चा करके सीखे यानी लर्निंग बाय डूइंग पे, ठीक है। फिर है रुचि का सिद्धांत। इस सिद्ध इसका मुख्य उद्देश्य है शिक्षा अधिगम के प्रति रुचि पैदा करना, यानी बच्चे का जो है इंटरेस्ट डेवलप करना पढ़ाई के प्रति। जो भी हम पढ़ा रहे हैं बच्चा बोर नहीं होना चाहिए, हमें इस तरह का शिक्षण रखना है कि बच्चे का क्या है इंटरेस्ट आए, मज़ा आए पढ़ने में, प्लेजर लेके पढ़े। हम बच्चे को कहानी पढ़वा सकते हैं, कोई भी स्टोरी पढ़वा सकते हैं, ड्रामा करवा सकते हैं, रोल प्ले करा सकते हैं, ठीक है। तो मैं लिख देती हूँ, कोई भी कहानी पढ़वा सकते हैं, ठीक है, जिससे कि बच्चे का इंटरेस्ट आए, कोई भी रोल प्ले रोल प्ले करा सकते हैं जिससे कि बच्चे क्या है, रुचि लें पढ़ाई में, है ना। तो ये क्या है, रुचि का सिद्धांत, यानी बच्चे को इस तरह की गतिविधियां करानी है, इस तरह की एक्टिविटीज़ करानी है कि बच्चा क्या है, रुचि लेके पढ़े, इंटरेस्ट के साथ पढ़े, आनंद के साथ पढ़े, ठीक है। तो बच्चे को कहानी पढ़ाएं, रोल प्ले कराएं, कोई भी ड्रामा कराएं, कोई भी पोएम पढ़ाएं, ठीक है। फिर है प्रेरणा और अभिप्रेरणा का सिद्धांत, यानी मोटिवेशन, प्रिंसिपल ऑफ मोटिवेशन, क्या बोल सकते हैं इसे इंग्लिश में, प्रिंसिपल ऑफ मोटिवेशन। अब भाई मोटिवेशन की ज़रूरत तो सभी को ही पड़ती है। देखो भाई कोई बड़ा हो तो संदीप माहेश्वरी, कोई भी डिमोटिवेट हो रहा हो तो स्क्रॉल करेगा यूट्यूब पे, संदीप माहेश्वरी के लिए सर्च करेगा कोई भी मोटिवेशन के लिए। लेकिन छोटे बच्चे थोड़ी ना करते हैं ऐसे। लेकिन छोटे बच्चों को टीचर्स को क्या करना चाहिए, बच्चों को मोटिवेट करना चाहिए, बच्चों को क्या है प्रोत्साहित करना चाहिए, अभिप्रेरणा देनी चाहिए, जिससे कि बच्चों का काम में मन लगा रहे, पढ़ाई में मन लगा रहे, डिमोटिवेट ना हो। बच्चे भी तो डिमोटिवेट होते हैं हमारी तरह, है ना। जब बच्चों के कम नंबर आते हैं तो उन्हें सराहना दें कि कोई बात नहीं, कम नंबर आए हैं, अगली बार अच्छे आएंगे। तो बच्चों को क्या है, टाइम टू टाइम मोटिवेट करते रहें जिससे कि वो अच्छे से सीख सकें चीज़ों को, और उनके अंदर मूल्य लेके आएँ, यानी नैतिक मूल्य डेवलप करें, सोसाइटी सोशल वैल्यूज़ डेवलप करें, यानी सामाजिक मूल्य उनके अंदर डेवलप करें, ठीक है। तो ये है प्रेरणा और अभिप्रेरणा का सिद्धांत। और जब बच्चे के अंदर मोटिवेशन आता है तो बच्चा क्या है, लक्ष्य निर्धारित हो जाता है, यानी बच्चे को पता चल जाता है कि पढ़ क्यों रहा है, भाई तुम्हें कामयाब होना है, आगे कुछ करना है लाइफ में, तो क्या है, लक्ष्य निर्धारित हो जाता है जब बच्चा मोटिवेट रहता है। अब हम किस लिए पढ़ रहे हैं, हम सीटेट की तैयारी कर रहे हैं, आप सभी लोग, आप बारह बारह बजे तक पढ़ रहे हैं। आप कैसे पढ़ पाते हैं बारह बजे तक? अंदर से मोटिवेट हैं तभी तो पढ़ पाते हैं कि भाई आपके अंदर प्रेरणा है, अभी प्रेरणा है कि मुझे ना सीटेट क्लियर करना है, या फिर मुझे ना गवर्नमेंट जॉब लेनी है, ये वाला जो सुपर टेट है मुझे ये क्लियर करना है। तो आप अंदर से मोटिवेट है तभी तो आप पढ़ पा रहे हैं। तो बच्चों का क्या है, लक्ष्य निर्धारित होना चाहिए, तभी वो अच्छे से मोटिवेटेड रहते हैं, ठीक है। तो ये कौन सा है, प्रेरणा या अभिप्रेरणा का सिद्धांत, ठीक है ना। आगे चलते हैं। फिर है नियोजन का सम, नियोजन का सिद्धांत। नियोजन क्या होता है, प्रिंसिपल ऑफ प्लानिंग, इंग्लिश में भी लिख देती हूँ अगर आप हिंदी में नहीं रिलेट कर पाते हैं तो, प्रिंसिपल ऑफ प्लानिंग।
जो भी हिंदी में समझना आए ना उसे इंग्लिश से रिलेट कर लो, फिर अच्छे से क्लियर हो जाता है, ठीक है। भाई पेपर में तो कर नहीं सकते लेकिन वैसे तो कर सकते हैं, फिर आपको हैबिट हो जाएगी, पता चल जाएगा कि इस शब्द का मतलब ये है, ठीक है। तो क्या है नियोजन का सिद्धांत। इस सिद्धांत के अंदर का शिक्षण की एक योजना बनानी चाहिए, तत्पश्चात शिक्षार्थियों को अधिगम कराना चाहिए। यानी टीचर को पढ़ाने से पहले क्या करना चाहिए, प्लानिंग करनी चाहिए। अपना प्री प्लान करें कि बच्चों को हमें क्या पढ़ाना है, कैसे पढ़ाना है, बच्चों की रुचि के बच्चों की रुचि को ध्यान में रख के पढ़ाना है कि बच्चों का क्या इंटरेस्ट है, उनकी योग्यता को ध्यान में रखना है, ठीक है। उनकी योग्यता को ध्यान में रखना है कि बच्चे की क्या एबिलिटी है, कितना बच्चा पकड़ पा सकता है, कितना ग्रैब कर सकता है, है ना। तो बच्चे की योग्यता भी ध्यान ध्यान में रखनी है, उनकी कैपेबिलिटी भी और उनका लेवल भी ध्यान में रखना है। भाई कोई भी हम टॉपिक पढ़ा रहे हैं तो ये भी ध्यान में रखना है कि हमें कितने डीप तक पढ़ाना है। अब हम सेवन्थ क्लास के बच्चों को पढ़ा रहे हैं, चलो प्लांट्स के बारे में ही पढ़ा रहे हैं, और उसे इतना डीप में ले जा रहे हैं कि बच्चों के सिर के ऊपर चला गया। टेंथ क्लास तक का टॉपिक हमने उन्हें सेवन्थ में पढ़ा दिया, तो ऐसा नहीं करना है, बच्चों के लेवल के अकॉर्डिंग पढ़ाना है, ठीक है, जितना उनका स्तर है, ठीक है, बच्चों के स्तर के अकॉर्डिंग उनकी योग्यता, उनकी रुचि को ध्यान में रखते हुए टीचर को क्या करनी है, प्लानिंग करनी है, यानी नियोजन करना है, योजना बनानी है, ठीक है। इससे क्या होगा, शिक्षार्थी अच्छे से अधिगम कर सकेंगे, ठीक है, अच्छे से लर्निंग कर सकेंगे। फिर है निश्चित उद्देश्यों का सिद्धांत, यानी definite aim, principle of definite aim. इस सिद्धांत के अंतर्गत लक्ष्य निर्धारित अधिगम कराया जाता है। जब विद्यार्थी को यह पता होता है कि उसके अधिगम का लक्ष्य क्या है, तब रुचि के साथ अधिगम करता है। यानी बच्चों को क्या है, लक्ष्य निर्धारित होना चाहिए, बच्चों को पता पता होना चाहिए कि आपका क्या ऑब्जेक्टिव है, क्या आपका क्या एम है, तो उससे क्या है, बच्चों को इंटरेस्ट आता है। अब आपको पता है कि आपको CTET पास करना है, ये भी पता है कि CTET क्यों पास करना है, है ना भाई, ये तो सभी को पता है कि CTET क्यों पास करना है, कि भाई इसके बाद कोई भी भर्ती आएगी उस वैकेंसी में हम तैयारी करेंगे तो उसके लिए हम एलिजिबल हो जाएंगे, तो इसलिए हमें ये वाला CTET पास करना है। तो आप क्या है, मोटिवेट है अंदर से, और आपका एक निश्चित उद्देश्य है, यानी डेफिनेट एम है आपका कि भाई ये CTET मुझे पास करना है, तो आपका पढ़ने में भी मन लग रहा है, आपको मजा आ रहा है पढ़ने में। इसी तरह से जब बच्चों को पता होता है कि उनका क्या लक्ष्य है, जब उनका लक्ष्य निर्धारित होता है तो तब उन्हें अधिगम करने में भी मजा आता है, या वो रुचि लेके पढ़ते हैं, ठीक है। कैसे पढ़ते हैं, इंटरेस्ट के साथ पढ़ते हैं, है ना। तो आप लोग भी तो इंटरेस्ट के साथ पढ़ रहे हैं क्योंकि आपका एक डेफिनेट एम है कि भाई मुझे तो टीचर बनना है, ठीक है। तो बच्चों को क्या है, बच्चों का लक्ष्य निर्धारित होना चाहिए, टीचर को ऐसा करना चाहिए कि लक्ष्य निर्धारित हो, टीचर का भी पढ़ाने का उद्देश्य हो और बच्चों का पढ़ने का उद्देश्य हो कि किस लिए पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो तब वो रुचि लेके पढ़ेंगे, ठीक है, इंटरेस्ट के साथ पढ़ सकेंगे। आगे चलते हैं।
फिर है जीवन से संबंधित करने का उद्देश्य। हिंदी भाषा में शिक्षक गद्य, पद्य, कहानी, नाटक, रचना, व्याकरण आदि का ज्ञान बच्चों को देता है। बच्चों को उनके खेल खिलौने, पशु पक्षी, कथा कहानी आदि से शिक्षण का संबंध बनाते हुए पढ़ाना चाहिए। यानी टीचर को कैसे पढ़ाना चाहिए, सबसे बड़ी बात है रियल लाइफ से रिलेट करके पढ़ाना चाहिए, बच्चों के जीवन से जोड़ के पढ़ाना चाहिए। बच्चों को क्या इंटरेस्टिंग चीज़ें कराएं, बच्चों को गद्य पढ़वाएं, पद्य पढ़वाएं, कहानी पढ़वाएं, नाटक नाटक कराएं, कोई भी रोल प्ले, रोल प्ले भी लिखा मिल जाता है नाटक की जगह, ठीक है, ऐसे लिख देता है एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करने के लिए, ठीक है। रचना करवाएं, व्याकरण आदि का ज्ञान बच्चों में पैदा करने के लिए क्या है, इंटरेस्टिंग बनाएं, उनके जीवन से जोड़ें, उसे जीवन से संबंधित करके ही पढ़ाएं, रियल लाइफ से रिलेट करके पढ़ाएं, इस तरह की गतिविधि कराएं जो उनके जीवन से जुड़ी हुई हो, ठीक है। कोई भी खेल खिलौने, पशु पक्षी, कथा कहानी आदि का शिक्षण का संबंध बनाते हुए बच्चों को पढ़ाना चाहिए, यानी रिलेट करके पढ़ाना चाहिए उनकी रियल लाइफ से, उनकी रोजमर्रा की ज़िंदगी से चीज़ों को जोड़ के पढ़ाएं। कोई भी कंसेप्ट पढ़ा रहे हैं तो एग्जाम्पल कैसे दें, उनकी ज़िंदगी से जुड़े हुए, उनके जीवन से जुड़े हुए। इससे क्या है, बच्चे अच्छे से सीख पाते हैं, ठीक है। तो सारी पेडागोजी में हम ये पढ़ते हैं कि बच्चों की रियल लाइफ से रिलेट करना चाहिए, चीज़ें क्या है रियल लाइफ से रिलेट करें। भाई आधी पेडागोजी तो इसी चीज़ पे टिकी हुई है कि बच्चों के जीवन से जोड़ें, दैनिक जीवन से जोड़ें, रोज़मर्रा की ज़िंदगी से जोड़ें, दैनिक जीवन के एग्जाम्पल दें, अंदर की दुनिया को बाहर की दुनिया से जोड़ें, क्लासरूम के एनवायरनमेंट को बाहर से लिंक करें, इंटरेक्ट करके पढ़ाएं। तो यही इसी पे बेस्ड है पूरी पेडागोजी। और है ही क्या शिक्षण शास्त्र का मतलब यही है कि बच्चों को क्या है इस तरह की इस तरह की चीज़ें प्रोवाइड करें जिससे बच्चा पढ़ सके। और पढ़ेगा कब, जब उसके जीवन से जोड़ेंगे चीज़ों को, है ना। अब मुझे कोई मेरा मुझे कोई चीज़ पढ़ा रहा है, मेरी ही लाइफ से जोड़ के पढ़ा रहा है, तो मुझे तो अच्छा पढ़ाई समझ आएगा। तो ऐसी बच्चों की बात है, अगर बच्चों के जीवन से जोड़ के पढ़ा रहे हैं तो उन्हें भी अच्छा समझ आएगा। तो इसीलिए इस पे फोकस किया जाता है कि एक्टिविटीज़ के थ्रू पढ़ाएं, रियल लाइफ के थ्रू पढ़ाएं, ठीक है, गतिविधि कराएं ज़्यादा से ज़्यादा। तो ये है जीवन से संबंधित करने का सिद्धांत, ठीक है। आगे चलते हैं, फिर है स्वाभाविकता का सिद्धांत। शिक्षक को कक्षा में स्वाभाविक संभावित वातावरण बनाकर रखना चाहिए जिससे बालक बिना किसी तनाव के संभावित रूप से भाषा सीख सके। टीचर को क्या है, बच्चों को इस तरह का वातावरण देना चाहिए, इस तरह का अच्छा एनवायरनमेंट हो कि बच्चे क्या है सीख सकें, ठीक है। ऐसा ना हो कि बच्चे स्ट्रेस में आ रहे हैं, बर्डन में आ रहे हैं, या उन्हें कुछ समझ ही नहीं आ रहा, उनके सिर के ऊपर को जा रहा है, या फिर बोरियत हो रही है। तो टीचर को क्या है, कोई ना कोई गतिविधि करवाते रहना चाहिए जिससे बच्चे बोर ना हो, तनाव ना लें, स्ट्रेस ना लें, ठीक है। तो भाषा कैसे सिखानी है, एक अच्छा वातावरण देके, संभावित वातावरण देके ही बच्चों को भाषा सिखानी है, ठीक है।
आगे चलते हैं, फिर है बोलचाल का सिद्धांत। नाम से ही पता चल रहा है बोलचाल। शिक्षक को बच्चे की भाषाई कौशल विकसित करने के लिए वह कक्षा में बच्चों को बोलने के अधिक से अधिक अवसर प्रदान करे, यानी बच्चों में कैसे स्किल्स डेवलप करनी है, बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा मौके दें, ज़्यादा से ज़्यादा अवसर दें, अपॉर्चुनिटी दें ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। अपॉर्चुनिटी वर्ड इतना पॉजिटिव है कि बच्चों को क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा अपॉर्चुनिटी देनी है जिससे कि वो लैंग्वेज को यूज़ कर सकें। भाई जितना ज़्यादा भाषा को यूज़ करेंगे उतनी ज़्यादा फ्लुएंसी आएगी, है ना। तो इस तरह के अवसर प्रदान करें कि बच्चा क्या बच्चा क्या है, भाषा कौशल को विकसित कर सके, लैंग्वेज स्किल्स को डेवलप कर सके, बोलना भी सीख सके, पढ़ना भी सीख सके, ठीक है, और क्या कहते हैं, लिखना भी सीख सके, ठीक है। इसके अंतर्गत शिक्षक प्रश्नोत्तर, कहानी, कथन, वाद विवाद, कविता, पाठ संवाद, घटना वर्णन, सस्वर पाठ आदि की सहायता से बच्चों की शुद्ध उच्चारण, उचित गति, हाव भाव आदि के साथ भाव व्यक्ति की योग्यता विकसित कर सकता है। यानी टीचर क्या कर सकता है भाई, क्वेश्चंस पुट आउट करें, बच्चों से क्वेश्चंस पूछें, बच्चे उनके आंसर देंगे, है ना, तो उससे भी डिस्कशन होगा, बच्चे बातचीत बातचीत करेंगे, ठीक है, तो इससे भी स्किल्स डेवलप होंगी। कहानी उनसे पढ़वाएं, बच्चों से कहें कि अपने शब्दों में इस कहानी को बताओ। टीचर ने कुछ भी पढ़ाया तो बच्चों से कहें इस कहानी को अपने शब्दों में बताओ, तो वो सबसे अच्छा मेथड होता है। कोई भी कथन बता रहे हैं तो बच्चों से बीच में से उठा के बोलें कि भाई अपने शब्दों में बताओ इस कथन को, ठीक है। कोई भी वाद विवाद करना, वाद विवाद का मतलब यहाँ से लड़ने से नहीं है, वाद विवाद का मतलब है कि डिस्कशन करें। बच्चे क्या है, बच्चे टीचर्स के साथ करें, टीचर्स बच्चों के साथ करें, या फिर बच्चे आपस में डिस्कशन करें, आपस में वाद विवाद करें कि इस कहानी का शीर्षक ये है, वो दूसरा कहे नहीं इसका ये है, है ना। कविता पढ़वाएं बच्चों को, बच्चों से कहें कविता का सार अपने शब्दों में लिखिए या अपने शब्दों में बताइए, है ना। पाठ संवाद करें, घटना वर्णन करें, कोई भी घटना, कोई भी कहानी बता सकते हैं कि क्या है, शेर था एक जंगल में ऐसे चला आ रहा था, तो इस तरह की कहानी बच्चों को बताएं। इससे क्या है, उनकी इमेजिनेशन बढ़ती है, बच्चों की कल्पना शक्ति बढ़ती है, बच्चों की कल्पना शक्ति बढ़ती है, ठीक है। बच्चे क्या है, इमेजिनेशन करते हैं कि भाई शेर जंगल में आ रहा था, ऐसे चल के आ रहा था, उसने किसे खाया होगा। बच्चे क्या है, इमेजिनेशन कर लेते हैं अपने माइंड में, तो बच्चों की कल्पना शक्ति बढ़ती है, ठीक है। सस्वर पाठ करवाएं यानी बुलवाएं बच्चों से। इस तरह से बच्चों की क्या है, बच्चों के शुद्ध उच्चारण उच्चारण जो है वो भी शुद्ध होंगे, गति भी अच्छी होगी, हाव भाव यानी बच्चे के एक्सप्रेशन भी डेवलप होंगे, एक्सप्रेशन भी तो आते हैं, है ना। तो इसी तरह से बच्चों को पढ़वाना चाहिए। ये कौन सा है, बोलचाल का सिद्धांत, ठीक है। आगे चलते हैं, फिर है व्यक्तिगत भिन्नता का सिद्धांत यानी individual differences, principle of individual differences, principle of individual differences.
ये हमने ग्रोथ एंड डेवलपमेंट वाले चैप्टर में पढ़ा था, है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंस, ये व्यक्तिगत भिन्नता का सिद्धांत। इसमें क्या है, देखो हर इंसान यूनिक होता है, हर बच्चा यूनिक है, हर किसी के अंदर कोई ना कोई यूनिकनेस पाई जाती है। जैसी मैं हूँ तो ऐसी मेरी बहन नहीं है, मेरा भाई जैसा है ऐसा कोई दूसरा नहीं है, ठीक है। तो सबके अंदर कुछ ना कुछ भिन्नता पाई जाती है। सबके सीखने का तरीका भी अलग होता है। भाई जितना समझ मुझे आ रहा है इतना, क्या पता दूसरे वाला मुझसे होशियार हो, उसे ज़्यादा समझ आता हो, ठीक है, क्या पता तीसरे को बिल्कुल भी ना आता हो। तो सबके सीखने का तरीका भी अलग है, सबके बोलने का, सब चीज़ अलग है, सब यूनिक है एक दूसरे से, ठीक है। तो टीचर को क्या करना चाहिए, यह एक मनोवैज्ञानिक तथ्य है, सभी छात्रों की रुचि, बुद्धि, कार्य करने की क्षमता एक जैसी नहीं होती, यानी सबके इंटरेस्ट अलग होते हैं। सब, मतलब ये देखो, अगर जुड़वा भी बच्चे हैं ना तो उनके भी इंटरेस्ट अलग मिलेंगे। जरूरी नहीं है जुड़वा बच्चे दोनों ही होशियार हो, एक होशियार हो सकता है, एक डल भी हो सकता है, है ना, एक सुंदर भी हो सकता है, एक गोरा हो, एक काला हो, क्या पता, है ना। तो उनकी बुद्धि भी अलग हो सकती है, एक जल्दी सीख लेता है, एक देर में सीखता है, एक क्रिएटिव है, एक क्रिएटिव नहीं है, है ना। तो बच्चों की क्या है, रुचि, बुद्धि, कार्य करने की क्षमता एक जैसी नहीं होती, सभी की अलग अलग होती है। भाषा शिक्षक को चाहिए कि वे अपनी कक्षा में कक्षा में कक्षा के सभी छात्रों की व्यक्तिगत विभिन्नताओं के अनुसार ही उनको शिक्षा देने का प्रयास करें, यानी बच्चों के अकॉर्डिंग उन्हें शिक्षा दें। जैसे कि जैसा बच्चा है उसे उसी तरह से टैकल करें। भाई अगर कोई कमज़ोर बच्चा है और तुम उसे इतना ज़्यादा पढ़ा रहे हो, उसके समझ आ नहीं रहा है, तो ये नहीं करना, हमें बच्चों के अकॉर्डिंग जाना है, है ना। जैसा बच्चा है उसे उसी तरह से पढ़ाना है, ठीक है, सभी को ध्यान में रखते हुए, तभी तो इंक्लूसिव एजुकेशन माना जाएगा, समावेशी शिक्षा, है ना। शिक्षक छात्रों की व्यक्तिगत कठिनाइयां, समस्याओं, विविधताओं को जान पहचान कर उनको दूर करने का प्रयास करें। टीचर्स क्या करें, देखें कि भाई बच्चे को क्यों नहीं समझ आ रहा है, या फिर इस बच्चे को कितना समझ आ रहा है, कितना मैं पढ़ा पा रहा हूँ। जब पता चल जाए कि क्यों नहीं समझ आ रहा है तो उसका उसे दूर करने की कोशिश करें, उस कमी को दूर करें, है ना। यानी पहले डायग्नोज करें फिर रिमेडी दें, ये भी हम पढ़ेंगे, ठीक है, इवेल्युएशन वाले चैप्टर में। फिर है आवर्ती का सिद्धांत, यानी प्रिंसिपल ऑफ रिपीटेशन। क्या बोलेंगे इसे, प्रिंसिपल ऑफ रिपीटेशन। यहाँ रिपीटेशन से मतलब रट्टे का नहीं है, रिपीटेशन का मतलब है कि कोई भी चीज़ अगर हम रिपीट कर रहे हैं, रिवाइज कर रहे हैं, टाइम टू टाइम दोहरा रहे हैं, तो वो क्या है हमारे माइंड में फिक्स हो जाती है। अब जैसे कि आप पढ़ रहे हैं तो आपने जैसे आज पढ़ा तो आज पढ़ के ऐसे थोड़ी है कि बिल्कुल ही ना पढ़ेंगे पेपर तक, भाई टाइम टू टाइम चीज़ों को रिवाइज भी तो करते हैं, है ना। तो ये है प्रिंसिपल ऑफ रिपीटेशन। अधिगम के सिद्धांत का अति महत्व विषय वस्तु की एक निश्चित अंतराल पर उसके संपर्क में रहते हैं और उसका ज्ञान बढ़ता है। यानी कोई भी चीज़ हम पढ़ रहे हैं टाइम टू टाइम उसे रिवाइज करते रहें, उसे दोहराते रहें, उसकी आवर्ती करते रहें, जिससे कि वो है हमारे दिमाग में ज़्यादा टाइम के लिए रुक सके, नहीं तो चीज़ें निकल जाती हैं। अब जैसे हम पढ़ रहे हैं, अगर हम आज ही पढ़ना छोड़ दें और एक महीने बाद उठाएं इसे, तो हमारे दिमाग से बिल्कुल स्लिप हो जाएगा। और अगर हम दो दिन में, तीन दिन में, चार दिन में एक बार रिविज़न मार रहे हैं, चाहे ऊपर ऊपर से ही पढ़ लें हम, तो वो क्या है हमारे दिमाग में फिक्स हो जाती हैं चीज़ें, है ना। तो ज्ञान क्या है हमारे दिमाग में बढ़ता है ऐसे, ठीक है। तो ये है आवर्ती का सिद्धांत, याद रखेंगे ना। फिर है लोकतांत्रिक प्रजातांत्रिक मूल्यों का सिद्धांत, यानी बच्चे के अंदर हमें मूल्य भी तो डेवलप करने चाहिए भाई, पढ़ाई पे ही थोड़ी फोकस रहना चाहिए, बच्चों के अंदर वैल्यूज़ भी होनी चाहिए, नैतिक मूल्य हो, सांस्कृतिक मूल्य हो, सामाजिक मूल्य हो, कि बच्चों को समाज में कैसे रहना है, कैसे सोसाइटी के रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो करना है, ठीक है। बच्चे की हैबिट्स कैसी हैं भाई, चोर वोर ना बन जाए, है ना। तो ये भी तो मूल्य भी तो होने चाहिए, देशभक्त है नहीं, देश के साथ गद्दारी ना कर जाए, ठीक है। तो ये मूल्य भी पढ़ाई के साथ होने चाहिए, नहीं तो भाई ऐसे तो रोबोट बन जाएंगे, खाली पढ़ाई से ही थोड़ी ना काम चलता है, मूल्य भी तो होने चाहिए। पाठ्यक्रम इस प्रकार का होना चाहिए जिससे शिक्षा में प्रजातांत्रिक मूल्यों का विकास करे, एक दूसरे के विचार विमर्श करें, एक दूसरे के विचारों को समझें आदि जैसी भावनाओं का विकास हो। यानी क्या हो, दूसरों को समझने का हमारे अंदर ऐसे नैतिक मूल्य होने चाहिए कि हम दूसरे इंसान के विचारों को समझ सकें कि भाई सामने वाला क्या कहना चाहता है, दूसरों की भावनाओं को समझ सकें। ये हमारे मूल्य ही तो होते हैं। जैसे कोई दुख का टाइम है किसी के यहाँ पे, तो ये हमारे मूल्य तो हैं, हमें वहाँ पे हंसना नहीं चाहिए। अगर वहाँ हंस रहे हैं तो कैसे लगते हैं हंसते हुए कि भाई बिल्कुल भी तमीज़ नहीं है। तो ये हमारे मूल्य तो होते हैं, हम दूसरे के दुख को भी समझें, दूसरे की खुशी को समझें। अब कि दूसरे के खुशी हो और आप रोने लग जाएं तो कहेंगे कितना बेकार आदमी है। तो ये मूल्य ही तो हैं, तो बच्चों के अंदर हमें ये मूल्य भी डेवलप करने हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, फिर है शिक्षण सूत्र यानी मैक्सिम्स ऑफ टीचिंग। क्या बोलते हैं ना, ये भी हर एक पेडागोजी में आपको देखने को मिलते हैं, मैक्सिम्स ऑफ टीचिंग। मैंने इंग्लिश पेडागोजी कराई थी तो उसमें भी कराए थे, मैथ में भी आए थे मैथ पेडागोजी में, है ना। तो इन्हें बोलते हैं मैक्सिम्स ऑफ टीचिंग या शिक्षण सूत्र, ठीक है। फर्स्ट है ज्ञात से अज्ञात की ओर, यानी पूर्व ज्ञान को आधार बनाकर शिक्षार्थी के नवीन ज्ञान प्रदान करना चाहिए। यानी बच्चा जो पहले से जानता है, जब बच्चा कक्षा में आता है तो कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस तो लेके आता है, अपने साथ कुछ ना कुछ अनुभव तो लेके ही आता है। भाई तीन से चार साल का बच्चा क्लास में आता है, वो बोलता भी है, अपने घर परिवार में देखता भी है चीज़ें कैसे बनती हैं, कैसे सब खाते हैं, क्या होता है, है ना। तो कुछ ना कुछ अनुभव तो वो लेके आता है। अब कोई भी फूड का चैप्टर पढ़ा रहे हैं तो बच्चे से पूछेंगे तुम्हारे घर में कौन कौन सी सब्जियाँ बनती हैं, तुम कौन कौन सी दाल खाते हो, ठीक है। तो उसके पास इतना अनुभव तो है, वो बता देगा कि हम तो ये ये दाल खाते हैं, है ना।
तो बच्चे को जब भी कोई टॉपिक पढ़ा रहे हैं क्लास में, कुछ भी नया पढ़ा रहे हैं, तो पूर्व ज्ञान से नए ज्ञान को जोड़ के पढ़ाना है, यानी बच्चे के एक्सपीरियंसेस को ही जोड़ के आगे पढ़ाना है, ठीक है। ये इतना इंपॉर्टेंट है, इस पॉइंट से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, सीडीपी में भी, Hindi Pedagogy में भी, इंग्लिश में भी बनते हैं, ठीक है, कि बच्चे को कैसे पढ़ाना है, पूर्व ज्ञान से नए ज्ञान को जोड़ के पढ़ाना है, ठीक है। तो याद रखेंगे ना, ज्ञात से अज्ञात की ओर, इसे इंग्लिश में बोलते हैं known to unknown, known to unknown, ये यू है, ठीक है, नॉन टू अननोन यानी ज्ञात से अज्ञात की ओर, बच्चे के पूर्व ज्ञान से नए ज्ञान को जोड़ के पढ़ाना है। जब भी कोई टॉपिक पढ़ा रहे हैं तो पहले देखें बच्चे को क्या आ रहा है, फिर उसके बाद टॉपिक को कंटिन्यू करें, ठीक है। आगे पढ़ते हैं, मूर्त से अमूर्त की ओर यानी कॉन्क्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट। क्या बोलेंगे? कॉन्क्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट, ठीक है। शिक्षार्थियों को आरंभ में ऐसी बातों का ज्ञान कराना चाहिए जिससे वे छू सके, देख सके, तत्पश्चात उसे कल्पनाशीलता, अमूर्त का ज्ञान कराना चाहिए। जैसे कि बताती हूँ मैं कि बच्चे को क्या है, स्टार्टिंग में जब भी कुछ पढ़ाएं तो उसे रियल ऑब्जर्वेशन दें, डायरेक्ट एक्सपीरियंस दें, ऐसी चीज़ें दिखाएं जिसे वो अपनी आंखों से देख सके, छू सके, एक्सपीरियंस ले सके, हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस ले सके। जैसे कि बॉल पढ़ा रहे हैं, वो सॉरी सर्कल पढ़ा रहे हैं तो बॉल दिखाएं, उसे दिखाएं कि बॉल ऐसी होती है, सर्कल ऐसा होता है, गोल। इससे क्या होता है, बच्चा स्टार्टिंग में क्या है, कॉन्क्रीट चीज़ें देख लेता है, फिर एब्स्ट्रैक्ट की तरफ चला जाता है, फिर आप उसे बाद में कंसेप्ट समझा सकते हैं। लेकिन स्टार्टिंग में क्या है, उसे ऐसी चीज़ें दिखाएं जिसे वो देख के पहचान सके, देख सके, उसे छू सके, ठीक है। तो स्टार्टिंग में क्या है, इस तरह के एग्जाम्पल्स उन्हें देने हैं, इस तरह की चीज़ें उन्हें दिखानी है जो रियल लाइफ ऑब्जर्वेशन हो, यानी डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन देना है बच्चे को। कैसा डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन, जिसे बच्चा टच एंड फील कर सके, कुछ भी पढ़ा रहे हैं रियल लाइफ एग्जाम्पल्स दे, दे सकें, फिर उसे एब्स्ट्रैक्ट की तरफ लेके जाएं, यानी मूर्त से अमूर्त की तरफ। कुछ भी स्टार्टिंग में बता दिया सिंपल सा, फिर उसके बाद अमूर्त चीजें, फिर चाहे तुम उसे पूरा चैप्टर पढ़ा दो, ठीक है। तो इससे क्या है, बच्चे की कल्पनाशीलता बढ़ती है, यानी बच्चे की इमेजिनेशन बढ़ती है, बच्चे की क्या है, इमेजिनेशन डेवलप होती है, ठीक है, क्रिएटिविटी आती है बच्चे के अंदर, क्रिएटिविटी आती है, ठीक है, यानी रचनात्मकता, ठीक है। फिर नेक्स्ट है सरल से जटिल की ओर, इसे क्या बोलते हैं, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स। क्या बोलते हैं इंग्लिश में, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स। मैं इसलिए लिख रही हूँ जिससे आपको याद रहे, बहुत बहुत से को हिंदी नहीं समझ आती है तो ऐसे समझ सकते हैं रिलेट करके।
सरल से जटिल की ओर, यानी बच्चे को कुछ भी पढ़ा रहे हैं तो पहले सरल चीजें पढ़ाएं, उसके बाद जटिल पे जाएं, ठीक है। आप ट्रिग्नोमेट्री या सॉरी ज्योमेट्री पढ़ा रहे हैं तो बच्चे को क्या है, पहले सिमेट्री, पहले शेप्स बताएं, शेप्स की नॉलेज दें, उसके बाद उसे ज्योमेट्री पढ़ाएं, ठीक है। तो कैसे जाना है, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स जाना है। अब पढ़ते हैं, शिक्षा अधिगम की शुरुआत सरल बातों से करनी चाहिए, तत्पश्चात उसको जटिल अवधारणाओं और तथ्य बताने चाहिए। यानी पहले सिंपल चीजें बताएं, उसके बाद उसे जटिल चीजें बताएं, ठीक है। भाई जब बच्चा स्कूल में जाता है तो उसे सरल सरल चीजें ही तो बतानी चाहिए, नहीं तो पहले दिन ही आके रोने लगेगा कि मैं तो जा नहीं रहा, मुझे मेरे तो सिर के ऊपर जा रहा है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है ना। तो बच्चे को क्या है, पहले सरल चीजें बतानी है, फिर उसके बाद उसे कठिन चीजें बतानी है, ठीक है। फिर है पूर्ण टू पूर्ण से अंश की ओर, यानी वोल टू पार्ट। क्या बोलते हैं इसे, वोल टू पार्ट। अधिगम कराए जाने से पहले पाठ का सारांश प्रस्तुत करना चाहिए, बाद में विभिन्न का अंश का, सॉरी विभिन्न अंश का, ठीक है। जैसे कि कोई भी चैप्टर पढ़ा रहे हैं, कोई भी टॉपिक पढ़ा रहे हैं, कुछ भी पढ़ा रहे हैं, तो पहले क्या है, एक सार सा बता दें, उसकी एक ओवरव्यू सा दे दें कि इस चैप्टर के अंदर ये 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 समरी है इसकी, फिर उसके बाद टॉपिक को स्टार्ट करें। जैसे कि हम लेक्चर शुरू करने से पहले देखते हैं कि भाई मैं बताती हूँ कि मैं आज क्या पढ़ाने वाली हूँ, मैंने शिक्षण सूत्र शिक्षण सूत्र पढ़ाऊंगी, सिद्धांत पढ़ाऊंगी, ठीक है, टीचर्स के बारे में पढ़ाऊंगी और कुछ क्वेश्चंस मैंने रखे हैं प्रैक्टिस के लिए। तो क्या है, टीचर क्या है, एक पहले क्या है पूर्ण बता दे, पूरा ओवरव्यू दे दे चैप्टर का, उसके बाद अंश की तरफ जाए, उसके बाद धीरे धीरे टॉपिक पढ़ाए, ठीक है। तो ये होता है पूर्ण से अंश की ओर, ठीक है। फिर है विशिष्ट से सामान्य की ओर, यानी specific general to specific, sorry specific to general. सर्वप्रथम किस जाति को सर्वप्रथम किस जाति को एक विशेष उदाहरण के द्वारा विषय का अर्थ को स्पष्ट करना चाहिए, उसके उपरांत अन्य उदाहरण देते हुए विषय का सामान्यीकरण करना चाहिए। यानी पहले क्या है, कुछ भी स्पेसिफिक बता दें, कोई भी एग्जाम्पल बता दें कि भाई रियल लाइफ से रिलेट करके कोई भी चैप्टर से रिलेटेड कोई भी एग्जाम्पल दें, फिर जब चैप्टर की शुरुआत करें फिर जनरल एग्जाम्पल दें। जनरल एग्जाम्पल से मतलब है यानी बुक से रिलेटेड, बुक से रिलेटेड जो एग्जाम्पल है उन्हें बाद में दें, पहले कोई भी स्पेसिफिक एग्जाम्पल दे सकते हैं, ठीक है। कोई भी विशिष्ट उदाहरण दें और फिर सामान्य की तरफ जाएं, ठीक है। आगे चलते हैं। फिर है विश्लेषण से संश्लेषण की ओर। विश्लेषण का अर्थ होता है तोड़कर पढ़ना, संश्लेषण का अर्थ होता है जोड़कर पढ़ना, तथा बच्चे को विश्लेषण से संश्लेषण की ओर लेकर जाना चाहिए। यानी कुछ भी पढ़ाएं, कुछ भी पढ़ा रहे हैं, टॉपिक पढ़ा रहे हैं, तो उसे टुकड़ों में करके पढ़ाएं। भाई जब हम जैसे हम कोई भी थ्योरी पढ़ रहे हैं, जैसे मैं थ्योरी पढ़ती हूँ कोई भी, या मैं नोट्स बनाती हूँ, तो मैं क्या करती हूँ, उन्हें शॉर्ट कर लेती हूँ, पॉइंट बना लेती हूँ उनके, ठीक है, इस तरह से पॉइंट बना लेती हूँ। तो इससे क्या होता है, मटेरियल शॉर्ट हो जाता है। और अगर हम पूरे भी पॉइंट लिख लेंगे ना, पूरी बुक को भी ऐसे पॉइंट में करके लिखेंगे, तो हमारी मेंटेलिटी अपने आप ही ऐसी हो जाएगी कि हमें लगेगा कि पॉइंट ही तो है, चार पॉइंट ही तो पढ़ने हैं, है ना। तो हमें क्या है, ईजी लगेगा। तो पहले क्या है, तोड़ कर पढ़ना, फिर जब हमें ये समझ आए फिर चाहे पूरा चैप्टर पढ़ लो, है ना। तो पहले क्या है, तोड़ कर पढ़े, फिर उसके बाद उस सारे को जोड़ के पूरा चैप्टर एक साथ हम पढ़ सकते हैं और वो समझ भी आ जाएगा, ठीक है। तो इसे क्या बोलेंगे, विश्लेषण से संश्लेषण की ओर, ठीक है, याद रखेंगे ना। फिर है प्रत्यक्ष से अप्रत्यक्ष की ओर। प्रत्यक्ष यानी जिन चीजों को हम देख सके, डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन जिसका कर सकें, ठीक है, यानी डायरेक्ट टू इनडायरेक्ट, इसे इंग्लिश में बोलते हैं। शिक्षार्थी को पहले प्रत्यक्ष ज्ञान देना चाहिए, तत्पश्चात अप्रत्यक्ष। पहले क्या है, डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन देना चाहिए। जैसे कि कुछ भी पढ़ा रहे हैं तो उसका डायरेक्ट एग्जाम्पल दे दें या फिर डायरेक्ट उसे दिखा के लेके आए। जैसे कि साइंस पढ़ा रहे हैं तो कुछ भी प्लांट्स के बारे में पढ़ा रहे हैं या ईवीएस पढ़ा रहे हैं तो गार्डन में लेके जाएं। यानी बच्चों को क्या है, प्रत्यक्ष बिल्कुल डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन दें कि भाई ये पेड़ होता है, ये पेड़ का तना है, ये जड़ है। या फिर सोयल पढ़ा रहे हैं, मिट्टी पढ़ा रहे हैं तो दो जैसे गार्डन में ले गए कि यहाँ की मिट्टी तो देखो लाल है, यहाँ की काली है। तो इस तरह से पहले क्या है, बच्चे को डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन दें, प्रत्यक्ष रूप से दिखाएं, फिर अप्रत्यक्ष यानी फिर चैप्टर पढ़ा सकते हैं, ठीक है। फिर है शिक्षण सहायक सामग्री। तीन तरह की सामग्री होती है, दृश्य सामग्री सामग्री श्रव्य सामग्री और दृश्य श्रव्य सामग्री, ठीक है। यानी जिसे देख सकें हम, विजुअल एड्स, क्या बोलते हैं इसे, विजुअल एड्स, यानी जिसे हम देख सकते हैं। श्रव्य जिसे हम सुन सकते हैं, ऑडियो एड्स, ऑडियो एड्स, ठीक है। दृश्य श्रव्य सामग्री यानी audio visual aids, audio visual aids, ठीक है। तो देखते हैं आगे, दृश्य सामग्री। इस सामग्री द्वारा आंखों को आंखों से देखकर वस्तु के वास्तविक गुणों की पहचान की जाती है। यानी चीजों को क्या है, आंखों से जिन्हें हम देख सकते हैं वो होती है दृश्य सामग्री। जैसे कि श्यामपट्ट यानी ब्लैक बोर्ड या व्हाइट बोर्ड जो भी क्लास में होता है उसे आंखों से देखते हैं, है ना। कोई भी बोर्ड पर्टिकुलर, कोई भी चित्र हुआ, कोई भी डायग्राम हुआ, ठीक है, चार्ट हुआ, कोई भी ग्राफ हुआ, पत्र पत्रिकाएं, समाचार पत्र, उसे भी देख के पढ़ते हैं। स्लाइड, फिल्म, टिकट समय सारणी कि भाई टिकट लेते हैं तो उसे भी तो देखते हैं, अच्छा अच्छा ये पता है यहाँ इतने बजे ट्रेन चलेगी। कोई भी टाइम टेबल है उसे भी देख सकते हैं, ठीक है। फिर है श्रव्य सामग्री यानी जिसे हम सुन सकते हैं, जैसे कि रेडियो है, ग्रामोफोन है, टेप रिकॉर्डर है, ठीक है, जिससे सुन के सूचना ग्रहण की जाती हो, ठीक है। आगे चलते हैं, दृश्य श्रव्य सामग्री यानी जिसे बच्चा देख भी सके और सुन भी सके। जैसे कि पहले एग्जाम्पल ही दे देती हूँ मैं, जैसे कि आप लोग फोन में क्या है सुन रहे हैं, ठीक है, सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं, आपने कानों में लीड लगाई हुई है, सुनने का भी काम हो रहा है, देखने का भी काम हो रहा है। तो फोन क्या है, दृश्य श्रव्य सामग्री है, जिसे सुन भी सकते हैं और देख भी सकते हैं, ठीक है। इन सामग्री से बच्चों के अधिकतम इंद्रियों का उपयोग होता है, यानी सारी सेंसेस यूज होती हैं भाई, बिल्कुल आंख भी खुली रहती है, दिमाग भी खुला रहता है, कान भी खुले रहते हैं और हाथों से फोन पकड़ा हुआ है, मतलब सारी इंद्रियां काम करती हैं, ठीक है। सारे सेंसेस हमारे वर्क करते हैं जब हम ऑडियो विजुअल एड्स पढ़ते हैं, यानी दृश्य श्रव्य सामग्री जब भी हम देखते हैं या उससे हम पढ़ते हैं या उससे हम कुछ भी गतिविधि कर रहे हैं तो हमारी सारी इंद्रियां काम करती हैं, सारी इंद्रियों का यूज होता है, ठीक है।
बेहतर ज्ञान हासिल करने के लिए सभी इंद्रियों का उपयोग आवश्यक है। अच्छा ज्ञान तभी मिलता है भाई, इंटरेस्ट तो आता है, जैसे कि हम स्कूल में पढ़ते हैं या फ़ोन में ही देख रहे हैं, कुछ भी देख रहे हैं तो हमें इंटरेस्ट आता है। क्यों आता है? क्योंकि हमारे सारे सेंसेस एक्टिव रहते हैं। कोई भी मूवी हम देख रहे हैं तो बढ़िया मज़ा आता है, इतना टीवी में नहीं आता। टीवी में तो जब भी सोफे पे लेटे लेटे बोर हो जाएंगे, लेकिन फ़ोन में नहीं होते, है ना। यह सामग्रियां बहुआयामी बुद्धि आधारित कक्षा के लिए अत्यंत उपयोगी हैं, यानी अलग अलग बुद्धि वाले बच्चे होते हैं उनके लिए इफेक्टिव है। हर तरह के बच्चे क्लास में बैठे हुए होते हैं भाई, कोई किसी को लैंग्वेज में फ्लुएंसी होती है, किसी को म्यूजिक में होती है, तो सभी तरह के बच्चों के लिए ये उपयोगी होती है। इसके एग्जाम्पल हैं जैसे कि टेलीविज़न है, देख भी सकते हैं सुन भी सकते हैं, मोबाइल फ़ोन है, मोबाइल फ़ोन है, ठीक है, फिल्म प्रोजेक्टर है, जैसे कि स्कूल में क्या है आजकल प्रोजेक्टर्स यूज होते हैं, तो वो भी क्या है ऑडियो विजुअल एड्स यानी दृश्य श्रव्य सामग्री है, ठीक है। आगे चलते हैं, फिर एक क्रिया सहायक सामग्री, इसके द्वारा प्राप्त ज्ञान वास्तविक होता है, यानी इसके द्वारा क्या है नेचुरल नॉलेज मिलती है एक तरह से, नई नई चीज़ों का अध्ययन होता है, बालकों को व्यक्तिगत अनुभव प्राप्त होता है। उदाहरण के लिए भ्रमण, जैसे कि एक्टिविटीज़, इसलिए कहते हैं कि बच्चों को क्या है विजिट्स कराने चाहिए, उससे क्या है उन्हें नेचुरल नॉलेज मिलती है और रियल लाइफ नॉलेज मिलती है, यानी वास्तविक ज्ञान मिलता है, रियल लाइफ नॉलेज मिलती है। कहीं भी आप विजिट पे लेके जा रहे हैं अगर बच्चों को, तो क्या है रियल लाइफ एक्सपीरियंस उन्हें मिलेगा। किसी ऐतिहासिक स्थान का संग्रहालय किसी ऐतिहासिक स्थान पे लेके जाएं, हिस्टोरिकल गार्डन्स लेके लेके जाएं, बोटेनिकल गार्डन लेके जा रहे हैं, साइंस पढ़ा रहे हैं तो बच्चों को क्या है साइंस म्यूजियम लेके जाएं, है ना। तो इससे क्या है बच्चों को क्या है डायरेक्ट एक्सपीरियंस मिलता है, रियल लाइफ एक्सपीरियंस मिलता है, सामने से बच्चा देखता है, तो ये क्या है क्रिया सहायक सामग्री, ठीक है। फिर है भाषा शिक्षण के गुण, यानी शिक्षक के कैसे गुण होने चाहिए, टीचर्स का कैसे, टीचर्स के अंदर क्या क्या क्वालिटीज होनी चाहिए, ठीक है। शिक्षक चरित्रवान एवं शारीरिक व मानसिक रूप से स्वस्थ हो, टीचर का कैरेक्टर भी अच्छा होना चाहिए, ठीक है भाई, कैरेक्टर उसका अच्छा होगा तभी तो वो बच्चों के कैरेक्टर का निर्माण करेगा, बच्चों का चरित्र तभी तो बनाएगा जब खुद का चरित्र अच्छा होगा। बट टीचर क्या है शारीरिक रूप से भी ठीक हो, बीमार ना हो बिल्कुल, और मेंटली भी ठीक हो, यानी उसकी हरकतें भी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है, मेंटली भी ठीक हो और फिजिकली भी बिल्कुल ठीक हो और उसका कैरेक्टर भी अच्छा होना चाहिए, ठीक है। शिक्षक को आदर व स्नेह प्राप्त करने में सक्षम होना चाहिए, साथ ही शिक्षक का व्यक्तित्व प्रभावशाली होना चाहिए, यानी टीचर की पर्सनैलिटी जो है बिल्कुल इफेक्टिव होना चाहिए, बच्चों के साथ अच्छे से बिहेव करे और इस तरह का टीचर का बिहेवियर होना चाहिए कि बच्चे उसे रेस्पेक्ट दें, ठीक है। उच्चारण स्पष्ट में भाषा शैली सरल होनी चाहिए, जब टीचर बोले तो बिल्कुल फ्लुएंसी होनी चाहिए, अच्छी लैंग्वेज पे पकड़ होनी चाहिए। ये क्यों होना चाहिए? क्योंकि जैसा बच्चे सीखते हैं, बच्चे जैसा सीखते हैं जीवन भर ऐसे ही बोलते हैं, है ना।
अब जैसे कि हम कोई वर्ड गलत बोल रहे हैं या हमसे नहीं प्रोनाउंस हो, हो रहा, तो क्या उसमें किसकी दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम है? हम बचपन से जैसा पढ़ते आ रहे हैं वैसे ही बोल रहे हैं। कोई भी वर्ड है हम गलत बोलते हैं, क्यों बोलते हैं? जैसा टीचर्स ने स्टार्टिंग में सिखा दिया वही आ, आगे तक चल रहा है, है ना। तो उच्चारण बिल्कुल स्पष्ट होना चाहिए और भाषा शैली सरल होनी चाहिए। लैंग्वेज कैसी होनी चाहिए? बिल्कुल सिंपल भाषा का प्रयोग करें। ऐसा नहीं है कि बच्चों के सिर के ऊपर जा रहा है, बच्चों को कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। भाई बच्चों को बिल्कुल सरल भाषा अच्छी लगती है जो उनके जीवन से जुड़ती हो। जैसे बच्चा घर में बोलता है वो सोचता है कि टीचर भी इसी तरह से समझा दे, है ना। अगर हमारी मम्मी हमें कोई चीज़ समझा रही है तो हमें अच्छे से समझ आती है और टीचर्स की आती नहीं है, तो क्यों नहीं आती है? तो टीचर की भाषा कैसी होनी चाहिए? बिल्कुल सरल होनी चाहिए, है ना, जो बच्चों को अच्छी तरह समझ आए। भाषा शिक्षक को छात्रों का हित चिंतक व मैत्रीपूर्ण संबंध बनाने वाला होना चाहिए। टीचर्स को हमेशा क्या है, बच्चों के हित में काम करना चाहिए, अपना फायदा नहीं देखना चाहिए कि भाई मुझे सैलरी नहीं मिल रही तो मैं काम नहीं करूंगा, या मुझे कम सैलरी मिल रही है तो मैं ऊपरले मन से पढ़ाऊंगा। हमेशा अपना हंड्रेड परसेंट देना चाहिए, क्योंकि एक नई पीढ़ी का निर्माण होता है अगर एक टीचर पढ़ा रहा होता है। हमेशा मन से पढ़ाना चाहिए, ठीक है। चिंतक होना चाहिए, बच्चों की चिंता भी करे, बच्चों के बारे में अवेयर हो, और मैत्रीपूर्ण उसका संबंध होना चाहिए, यानी बच्चों से क्या है, फ्रेंडली बिहेव करे। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल तानाशाही बन के बैठ जाए कि डंडी के जोर पे सबको पढ़ा रहे हैं, तो ऐसा नहीं करना है, ठीक है। भाषा शिक्षक को भाषा मनोवैज्ञानिक का व्यवहारिक ज्ञान होना चाहिए ताकि वे बालकों की व्यक्तिगत विभिन्नताएं, सूची, सूचियों, अभिरुचि, योग्यता व क्षमता को पहचान सके। यानी टीचर की जो साइकोलॉजी है, टीचर का जो माइंडसेट है, वो ऐसा होना चाहिए कि बच्चों को पहचान जाए कि किस बच्चे का कैसा इंटरेस्ट है, क्या उसकी योग्यता है, बच्चा कितना समझ पा रहा है, कितनी उसकी क्षमता है पढ़ने की। अब चालीस मिनट का पीरियड है या फिर चलो पैंतीस मिनट का ही है, और बच्चे की क्षमता है पैंतीस ही मिनट पढ़ने की, और तुम डबल लेक्चर ले रहे हो, दो लेक्चर ले रहे हो, तो बच्चे बोर हो जाएंगे। तो बच्चे की क्षमता भी देखने की कितना बच्चा ग्रैब कर पा रहा है, उससे ऊपर उसके सिर में चला, सिर के ऊपर चला जाएगा, है ना। तो बच्चे की क्या है, विभिन्नताएं भी समझनी चाहिए, अलग अलग बच्चे की रुचि को ध्यान में रखना चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं। भाषा शिक्षक को निष्पक्ष होना चाहिए, नहीं पक्षपात बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। भाई ऐसा नहीं करना चाहिए कि तुम तो मेरे पास ट्यूशन पढ़ने आते हो, ले भाई तू दस में से दस ले, तू ट्यूशन नहीं पढ़ता ले तू दस में से जीरो ले। ऐसे नहीं करना चाहिए कि ये बच्चे तो मेरे पास ट्यूशन पढ़ते हैं तो मैं इन्हीं पे ज़्यादा फोकस करूंगा, इनसे क्वेश्चंस पुट आउट करूंगा। तो ऐसा टीचर को नहीं करना चाहिए। और करते हैं टीचर ऐसा, भाई हमारे स्कूल में भी खूब हुआ था ऐसा तो, कि जो बच्चे ट्यूशन पढ़ते हैं उन्हें उन्हीं पे ध्यान दिया जाता है ज़्यादा। जो बच्चा ट्यूशन नहीं पढ़ पा रहा है, भाई ट्यूशन नहीं पढ़ रहा है कोई, तो उसकी खुद की भी तो दिक्कत हो सकती है, किसी को पैसे की प्रॉब्लम हो सकती है, किसी को कन्वेंस की प्रॉब्लम हो सकती है, और ज़रूरी थोड़ी है सभी ट्यूशन पढ़ें। लेकिन टीचर्स का क्या होता है प्राइवेट में कि ये ट्यूशन पढ़ रहा है मेरे पास तो इस पर ज़्यादा ध्यान दे रहा हूँ, या इसे नंबर, इसके नंबर ज़्यादा बढ़ा दे रहा हूँ, ठीक है। तो क्या होना चाहिए, निष्पक्ष होना चाहिए, किसी के साथ पक्षपात ना करे, ठीक है।
शिक्षक को धैर्यवान एवं सहनशील होना चाहिए, साथ ही शिक्षक में संवेग एक स्थिरता होनी चाहिए, यानी टीचर्स को अपने इमोशंस पे भी कंट्रोल रखना है, ठीक है। बच्चों के साथ बिल्कुल एक लिमिटेशन रखनी है, एक मर्यादा में रहना है, ठीक है। और बिल्कुल सहनशीलता होनी चाहिए, पेशेंस होना चाहिए टीचर के अंदर, ठीक है। शिक्षक को प्रशिक्षित होना चाहिए ताकि वह अपने गुणों को विकसित कर सके तथा कौशलों में दक्ष हो। टीचर को क्या है, अवेयर होना चाहिए, इस उसके गुणों का भी विकसित होना चाहिए और सारे जो भी सब्जेक्ट पढ़ा रहा है उसमें अच्छी कमांड होनी चाहिए, अच्छी मास्टरी टीचर को होनी चाहिए जो भी अपना सब्जेक्ट वो पढ़ा रहा है, ठीक है। भाषा शिक्षक को शिक्षा जगत में नवाचार से अनभिज्ञ नहीं होना चाहिए। अब कुछ भी नया आ रहा है मार्केट में या फिर कोई भी, जैसे एनईपी 2020 आई है तो इसमें नए नए पॉइंट आए हैं, तो टीचर्स को क्या है, अवेयर होना चाहिए। कुछ भी नया आया तो उसमें अवेयर होना चाहिए, यानी अवेयरनेस होनी चाहिए। कुछ भी नया ऐड हो रहा है सिलेबस में वो भी पता होना चाहिए, अलग हट रहा है सिलेबस से तो वो भी पता होना चाहिए, है ना। भाषा के शिक्षक को बच्चों में विभिन्न संदर्भों में भाषा प्रयोग की क्षमता विकसित करने पर बल देना चाहिए। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। टीचर को क्या है, बच्चों के अंदर ऐसी स्किल्स डेवलप डेवलप करनी है, ऐसा विकास करना है कि बच्चा क्या है, भाषा को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर सके, अलग अलग संदर्भ में यूज़ करे, अपने घर में यूज़ करे, टीचर्स के साथ बातचीत करे, अपने पीयर्स के, अपने दोस्तों के साथ बातचीत करे, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा डिस्कशन करे, अलग अलग संदर्भ में भाषा का प्रयोग करे, ठीक है। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, आया भी है पेपर में। अब कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, एक भाषा के अध्यापक को बच्चों में क्या करना चाहिए? ए ऑप्शन है, भाषा सिद्धांतों की समझ विकसित करने पर बल देना चाहिए कि भाई उन्हें सिद्धांत याद करा दें, ठीक है, सिद्धांत की समझ दे दें बस। आलंकारिक भाषा प्रयोग की समझ विकसित करने पर बल देना चाहिए कि भाषा बिल्कुल सजी धजी हो, बिल्कुल अच्छी हो, बिंदी भी नहीं कहीं से हटनी चाहिए, अगर यहाँ पे बिंदु आ रहा है तो बिंदु लगे, मात्रा आ रही है तो मात्रा लगे, इस तरह की भाषा पे बल देना चाहिए। या फिर विविध संदर्भों में भाषा प्रयोग की क्षमता विकसित करने पर बल देना चाहिए, या फिर बच्चा जो लैंग्वेज को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करे, इस तरह का बच्चे के अंदर कौशल डेवलप करना चाहिए, कौशल विकसित करना चाहिए। तो क्या ये ऑप्शन है? लग तो यही रहा है। शुद्ध भाषा प्रयोग में क्षमता विकसित करने पर बल देना चाहिए कि बच्चे को क्या है, बिल्कुल एक्यूरेसी आनी चाहिए कि भाई तुम्हें बिल्कुल शुद्धता के साथ बोलना है। भाई शुद्धता के साथ तो बड़े होके भी नहीं बोल सकते, सही बता रही हूँ मैं, शुद्ध भाषा तो कोई भी प्रयोग नहीं कर सकता, ठीक है। तो ये भी गलत है और ये भी गलत है और ये भी गलत है। टीचर्स को क्या है, बच्चों को ऐसा एनवायरनमेंट देना चाहिए कि बच्चे भाषा को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर सकें, अपने कौशल विकसित कर सकें, ठीक है। तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट है, विभिन्न संदर्भ में भाषा प्रयोग की क्षमता विकसित करने पर बल देना चाहिए। टीचर क्या है, बच्चों को कहे कि ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें लैंग्वेज को, है ना। तो सी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर टू। आप लोग भी बताएंगे, आप मानते हैं कि अलग अलग तरह की सामग्री पढ़ने के अवसर मिलने से क्या होगा?
ए ऑप्शन है भाषा को विभिन्न संदर्भों में प्रयोग करने की समझ बनती है, बात तो ठीक है। व्याकरण सम्मत भाषा सीखने को मिलती है कि भाई पूरे सीजन में व्याकरण सीखने को मिलेगी, तो ये तो गलत है। किताबों के बारे में जानकारी मिलती है कि बुकिश नॉलेज मिले, भाई हमें टेक्स्ट बुक से दूर रटना है, बिल्कुल बुक की नॉलेज पे हमें ध्यान नहीं देना है, है ना। लेखकों के बारे में जानकारी मिलती है, भाई बिल्कुल बस तुम लेखकों के बारे में जानकारी ले लोगे उससे ही क्या फायदा होगा, है ना, तो ये भी गलत है। तो ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट है कि भाषा को विभिन्न संदर्भों में प्रयोग करने की समझ बनती है, यानी भाषा को क्या है अलग अलग एनवायरनमेंट में यूज़ करना चाहिए, घर पे यूज़ करें, टीचर्स के साथ बातचीत करें, अपने पीयर ग्रुप में अपने दोस्तों के साथ बातचीत करें, ठीक है। तो अलग अलग कंटेक्स्ट में, ये वर्ड बहुत पॉजिटिव है, विभिन्न संदर्भ यानी वैरायटी ऑफ कंटेक्स्ट। कंटेक्स्ट में बच्चे को ग्रामर पढ़ानी है, कुछ भी पढ़ाना है उसके संदर्भ में पढ़ाओ, भाषा का प्रयोग करवाओ, कंटेक्स्ट वर्ड बहुत अच्छा है, ठीक है, तो याद रखिएगा इस वर्ड को। क्वेश्चन नंबर थ्री, आपकी दृष्टि में अभ्यास क्या है? पाठ को समझने में मदद करते हैं, ठीक है, बात तो ठीक सी लग रही है। बच्चे को तार्किक बनाते हैं कि बच्चे को बिल्कुल लॉजिकल बना देते हैं। बच्चे को भाषा के बारे में बताते हैं कि अभ्यास से बच्चे को भाषा के बारे में पता चलेगा। बच्चे को उत्तर देना सिखाते हैं, नहीं भैया हमें रटवाना नहीं है, उत्तर नहीं लेना है हमें बच्चे से, हमें तो उसके कंसेप्ट क्लियर करने हैं। बच्चे को भाषा के बारे में बताते हैं, अभ्यास से थोड़ी बच्चे को भाषा के बारे में पता चलेगा। बच्चे को तब भाषा का पता चलता है जब बच्चा भाषा को प्रयोग करेगा, ठीक है, ये भी गलत है। ए ऑप्शन हमारा करेक्ट है कि पाठ को समझने में मदद करते हैं, ठीक है, बच्चे की समझ विकसित करनी है, हमें बच्चे से ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग कराना है, ठीक है, तो ए ऑप्शन हमारा करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फोर बताइएगा, उच्च प्राथमिक स्तर की पाठ्य सामग्री में अनुवाद सामग्री रखने का उद्देश्य है, यानी जो हायर लेवल है, सेकेंडरी लेवल है, उसमें क्या है, पा, पाठ्य सामग्री में अनुवाद सामग्री रखने का उद्देश्य क्या है? बहुत सी सामग्री से परिचय कराना कि भाई बहुत सारी सामग्री देखने को मिलेंगी। प्रचुर मात्रा हिंदी साहित्य का ना होना, तो ये तो गलत है, जहाँ हिंदी साहित्य ही ना होगा। अन्य भाषाओं से साहित्य को हिंदी में पढ़ने के अवसर देना, ये बात तो ठीक है, यहाँ मल्टीलिंगुअलिज्म हो रहा है। पूरे देश को पढ़ने के अवसर देना, <laughs> ये तो गलत है। डी ऑप्शन भी गलत है। बहुत से सामग्री से परिचय कराना, तो ये भी गलत है। सी ऑप्शन ठीक है कि सारी अन्य भाषाओं के साहित्य को हिंदी में पढ़ने के अवसर देना, भाई अलग अलग साहित्य पढ़ेंगे बच्चों को क्या है, नई नई चीजें बच्चों को पढ़ने को मिलेंगी, ठीक है, तो सी ऑप्शन हमारा ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, किसी कण में, कण है कन में चित्रात्मक तथा रंग बिरंगे चार्ट होने चाहिए, ये एक पॉइंट दे दिया इन्होंने, ठीक है। कौन सा विकल्प इसके उद्देश्य की पूर्ति नहीं करता? नहीं देखना है, नेगेटिव देखना है आपको। बच्चों में कल्पना लोक के रंगों तथा आकृतियों को पहचान नहीं मिलती, तो भाई ऐसा तो नहीं है, पहचान नहीं मिलती, रंग बिरंगे चार्ट तो और ना कुछ ना कुछ हेल्प ही करेंगे बच्चों को। बच्चों को सीखने सिखाने का वातावरण प्रदान करते हैं, ये बात ठीक है, बच्चों को एनवायरनमेंट मिलता है, सीखने का वातावरण मिलता है जिससे बच्चे सीख पाएँ। उसे शैक्षिक वातावरण को बनाने में मदद मिलती है, यानी जो करिकुलम है, जो टीचिंग एरिया है, उसे बनाने में मदद मिलती है। बच्चे उसकी सामग्री से सीखने का प्रयास, उसी सामग्री से सीखने का प्रयास करते हैं, ये भी बात ठीक है, बच्चे सीखने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये ऑप्शन गलत है, यानी नहीं पूछा है ना, तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट है। बच्चा में बच्चों में कल्पना लोक के रंगों तथा आकृतियों की पहचान मिलती है, नहीं मिलती, ये गलत है, ठीक है, तो ए ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, एक भाषा शिक्षक के रूप में आप अपनी क्या जिम्मेदारी महसूस करते हैं, बताइए। समय सीमा के भीतर भाषा का पाठ्यक्रम पूरा हो कि टाइम से अपना कंप्लीट करवा दें सिलेबस, बस अब मजे करेंगे, आराम से कुर्सी पे बैठेंगे। समय सीमा के भीतर पाठ्य पुस्तक पूर्ण कराना कि भाई मेरा सब्जेक्ट तो कंप्लीट होगा, दूसरे टीचर से मुझे कुछ नहीं लेना, भाड़ में जाए सब। बच्चों को भाषा के विविध स्वरूप और प्रयोगों से परिचय कराना कि बच्चों को क्या है भाई, सिलेबस चाहे कंप्लीट हो ना हो, लेकिन पढ़ाते भी रहें और भाषा को ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करवाते रहें, ठीक है। बच्चों द्वारा भाषा परीक्षा में अच्छे अंक लाना, भैया मार्क्स पे हमें जोर नहीं देना है बिल्कुल भी, ठीक है। हमें बच्चे के ना तो मार्क्स पे जोर देना है, ना हमें याद करवाना है कोई भी चीज़, ना रिटर्न असाइनमेंट्स देने हैं बच्चों को, तो ये भी गलत है। ना हमें किताब पे ध्यान देना है कि बुक पूरी करा दें, ये नेगेटिव पॉइंट होते हैं, इनसे बचना है आपको। समय सीमा के भीतर पाठ्यक्रम पूरा करवाना, तो ये भी नेगेटिव चीज़ होती है कि भाई पूरा करिकुलम समय से पूरा करा दिया, तो ये गलत है, ठीक है। जहाँ दिख रहा हो, जिस जिस पॉइंट में ये दिख रहा हो ना कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग कर रहे हैं और बच्चा प्रयोग कर रहा है, ये बच्चे से प्रयोग करा रहे हैं, तो वो बिल्कुल अच्छा पॉइंट होता है, ठीक है। तो सी ऑप्शन हमारा करेक्ट है कि बच्चों को भाषा के विविध स्वरूप और प्रयोगों से परिचय कराना चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, हिंदी भाषा शिक्षक को यह स्वीकार करना चाहिए कि, क्या स्वीकार करना चाहिए? गलतियां सीखने सिखाने की प्रक्रिया का अभिन्न हिस्सा है कि जो मिस्टेक्स होती हैं, जो एरर्स होते हैं भाई वो पार्ट है हमारे सीखने की, जो हम गलतियां करते हैं, गलतियां करके ही तो सीखते हैं, है कि नहीं भाई, सभी करते हैं गलती। गलतियों पर बिल्कुल ध्यान न दें, वे सुधर जाएंगी, उन्हें इग्नोर कर दें कि चल गलती हो रही है तो छोड़ो कोई बात नहीं, अपने आप सुधार लेगा बच्चा, या टाइम टू टाइम सुधर जाएंगी, तो ये तो गलत है। बच्चों को उनकी गलतियां समझाना उनके भाषा विकास में महान बाधा है कि बच्चों को अगर ये बता दिया ना कि तुमने यहाँ पे गलती की है तो उससे बड़ा पाप नहीं है कुछ, महान बाधा हो गई वो।
बच्चों को भाषा सिखाना जरूरी नहीं है, ये तो बिल्कुल गलत है कि बच्चों को बिल्कुल भी भाषा ना सिखाएं। तो आपको क्या है, पॉइंट्स एलिमिनेट करने हैं भाई, सही जब भी तो मिलेगा, बस देखना है ये भी गलत है ये भी गलत है। अगर दो में भी कंफ्यूजन है ना तो उन दो में भी ये देखें कि पॉजिटिविटी किस में है, किस में बच्चा एक्टिव दिख रहा है। तो ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट है कि गलतियां सीखने सिखाने की प्रक्रिया का अभिन्न हिस्सा है, यानी एरर जो है पार्ट है भाई, पढ़ाई का हिस्सा ही है, गलतियां सभी करते हैं, बच्चे करते हैं, ठीक है। तो उन्हें गलत नहीं मानना चाहिए, टीचर को उन्हें इग्नोर नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो ए ऑप्शन हमारा करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर एट, भाषा शिक्षक को स्वयं अपनी भाषा प्रयोग की क्षमता को बढ़ाना चाहिए क्योंकि ए ऑप्शन है उसका भाषा प्रयोग कक्षा में भाषा वातावरण का निर्माण करता है। कि भाई टीचर को क्या है, जो लैंग्वेज वो यूज़ कर रहा है उसे भी एक तो ठीक रखना चाहिए और अपनी लैंग्वेज की फ्लुएंसी भी ठीक रखनी चाहिए और सही शब्दों का प्रयोग करना चाहिए, है ना, और अपने बोलने की क्षमता को भी बढ़ाना चाहिए। उसका भाषा प्रयोग कक्षा में भाषा वातावरण का निर्माण करता है, बात तो ठीक है कि जैसा वो बोलेगा उसी तरह का एनवायरनमेंट बनेगा। अब कोई टीचर हो क्लास में गाली दे रहा हो, ये देसी हो बिल्कुल, तो गलत लैंग्वेज का यूज कर रहा हो, ओए इधर आ थप्पड़ मारूंगा, मतलब कुछ भी कुत्ता सुत्ता ये बोल रहे हैं, टीचर्स बोलते भी हैं सरकारी स्कूल में, तो ऐसा नहीं करना है। इससे क्या है, इंप्रेशन बिगड़ता है, क्लास का माहौल ही बिगड़ जाता है। भाई टीचर आज टीचर बोल रहा है, कल बच्चे भी बोलेंगे, है ना। वह भाषा का शिक्षक है कि वो लैंग्वेज का टीचर है, ये तो कोई पॉइंट नहीं हुआ। विद्यालय का निर्देश है कि वो अपनी भाषा को बढ़ाए, तो ऐसा नहीं है, तो प्रिंसिपल का रूल हो गया। इससे वह दूसरों पर प्रभाव डाल सकता है, ये भी गलत है। ये बिल्कुल ठीक है कि बच्चे अगर वो बोलेगा तो क्लास का वातावरण बिगड़ जाएगा, भाषा का वातावरण का निर्माण करता है एक शिक्षक, ठीक है। तो ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, भाषा शिक्षक की भूमिका में महत्वपूर्ण यह है कि, क्या महत्वपूर्ण है, पाठ्य पुस्तक आधारित आकलन के स्थान पर स्वयं बहुविकल्पिक प्रश्न तैयार कर ले। कि टीचर की ये भूमिका है कि भाई अगर जो भी क्वेश्चन क्वेश्चन पेपर खुद तैयार करे, एमसीक्यू क्वेश्चन हो उसमें, ठीक है। पाठ्य पुस्तक को ही आकलन का एकमात्र आधार मान ले, जहां एकमात्र हो, ओनली हो, यानी केवल हो, तो ऐसे ऑप्शन से बचना है वही, ठीक है। पाठ्य पुस्तक को समय सीमा के भीतर पूर्ण कर दे, ये ये इस तरह के पॉइंट्स को नहीं चुनना है कि भाई किताब पूरी कर दो, पाठ्य पुस्तक पूरी कर दो, करिकुलम को टाइम से कंप्लीट कर दो, तो ये ऑप्शन नेगेटिव होते हैं, ठीक है। पाठ्य पुस्तक को सीमा से स्वतंत्र होकर विभिन्न संदर्भों में भाषा प्रयोग को महत्व दें, ये कितना अच्छा ऑप्शन है कि भाई किताब को अलग उठा के रख दो, किताब चाहे जैसी भी हो, बच्चों को क्या है एक तो फ्रीडम देनी है, दूसरा उन्हें उनके कंटेक्स्ट में ही भाषा को प्रयोग कराना है। बच्चों से कहना है अपने घर पे जाके बातचीत करो, पीयर्स से बात करो, अपने दोस्तों से बात करो, उन्हें क्या है इस तरह का एनवायरनमेंट दें जिससे कि वो लैंग्वेज को यूज कर सकें, ठीक है। तो डी ऑप्शन हमारा करेक्ट है।
वही ऑप्शन आपको चुनने हैं जहां आपको बच्चा पॉजिटिव लगे, ठीक है, जहां आपको बच्चा एक्टिव लगे कि भाई हाँ बच्चे के बारे में सही बात की जा रही है, बच्चे की भलाई है, तो वही ऑप्शन चुनना है आपको। क्वेश्चन नंबर टेन, भाषा शिक्षक के रूप में आपके लिए महत्वपूर्ण है। क्या महत्वपूर्ण है? बच्चों द्वारा त्रुटि रहित भाषा प्रयोग कराना, कि बच्चों से लैंग्वेज में बिल्कुल भी मिस्टेक ना हो, बोलती बार उनसे कोई भी गलत शब्द नहीं मिलना चाहिए। तो ऐसा तो कोई भी नहीं है आज की डेट इस धरती पे कि भाई जिससे गलती ना निकले बिल्कुल भी लैंग्वेज, थोड़ी बहुत तो गलती सभी से ही होती है। बच्चों से पाठ्य पुस्तक पढ़वाना, ये तो कोई बात नहीं हुई। बच्चों द्वारा बेझिझक भाषा प्रयोग करवाना, देखो जहाँ ये ये शब्द है ना कि प्रयोग करवा रहे हैं बच्चों से, अपनी शब्दों में बुलवाना, बच्चा अपने शब्दों में कहानी सुना रहा है, ये बहुत अच्छे पॉइंट होते हैं। बच्चों से विस्तार गृह कार्य करवाना कि होमवर्क करवाओ उनसे डिटेल में बिल्कुल, तो ये भी गलत है। तो सी ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट है, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। ये सेकंड क्लास हो गई है, अब थर्ड होगी आपकी, उसमें भी थर्ड चैप्टर रखेंगे जो भी सीबीएसई पे होगा आपका सिलेबस, ठीक है, दिया गया है जो भी पॉइंट, एक भी पॉइंट मैं छोड़ूंगा नहीं, छोड़ूंगी नहीं आपका, ठीक है। तो पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ज़रूर करिए, क्योंकि क्वेश्चंस की प्रैक्टिस अगर आप करेंगे तो नंबर आपके डे बाय डे इंप्रूव होंगे, ठीक है। और सभी लोग शेयर कर दिया करें भाई, सपोर्ट करिए सभी लोग, है ना, तो मेरी भी हेल्प होगी, आपकी भी होगी, मैं आपके लिए ही तो पढ़ा रही हूँ, ठीक है। तो सभी लोग सपोर्ट करेंगे और करते भी हैं, कुछ लोग तो इतने अच्छे हैं कि बिना कहे ही शेयर कर देते हैं, इतना सपोर्ट करते हैं। तो जो नहीं कर रहे हैं शेयर, आपको भी करना है। और अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, और पुराने हैं जिन्होंने नहीं किया हुआ है वो भी सब्सक्राइब कर दें, ठीक है। Thank you, bye bye.